बनना चाहते हैं, बहुत जल्दी करोड़ पती बनना चाहते हैं, शोटकट से ही सब कुछ सीखना चाहते हैं, लेकिन एक बार अपने आप से पूछो, कि अगर आपके सपने इतने बड़े हैं, तो क्या आपके इन बड़े सपनों के लिए आपका ग्यान भी बड़ा होना लिखते हो, तब तक आप में जोश रहता है, लेकिन जैसे ही काम करना या पढ़ाई करना शुरू करते हो, जोश पता नहीं कहां गायब हो जाता है, यह वीडियो थोड़ा लंबा है, लेकिन अगर आपने इसमें बताया गया रहस्य जान लिया, तो ना तो आपको किसी और म चांती से बेटके, आँखे बंद करके, इस वीडियो की पूरी बातों को जब तक समझ में ना आ जाए, तब तक बार बार सुनकर अपनी थोड़्स में बिठा लेना चाहिए, और अगर आप इस वीडियो को बीच में छोड़ के जाना चाहते हो, तो कृपा करके आप इसको अभी स्किप कर दें, क्योंकि अधूरा ग्यान बिना ग्यान से भी ज़्यादा खतरनाक होता है, और खुद भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है, कि कभी भी उस इंसान को सेक्रेट ग्यान जबरदस्ती नहीं देना चाहिए, जो उसको लेना नहीं चाहता, तो दोस भगवान मौटिवेसनल स्पीकर का नाम क्या है, जी हाँ, बानसूरी बजाने वाले भगवान कृष्ण, जिन्होंने आज की तारिक से ना जाने कितने ही यूगों पहले, महाभारत के युद्ध के मैदान में एक ऐसा ग्यान दिया था, जो आज 21 सदी की दुनिया पर, आज इस महाभारत के युद्ध के मैदान में दिये गये ज्यान को पढ़कर, अलबर्ट एंस्टाइन, महत्मा गांधी, स्वामी विवेकानंद, एनी बिसेंट, सुनिता विलियम्स जैसे ओर ना जाने कितने लोगों ने भी अपना जीवन बदल लिया, अगर आप यह सोचेंगे कि भागवत गीता में सिर्फ यह लिखा है कि भगवान की पूजा कैसे करते हैं, तो आप गलत हैं, क्योंकि भागवत गीता सिर्फ एक किताब या धार्मिक गरंथ नहीं है, बलकि इसमें वो नौलेज है, जो इस प्रत्वी पर जितने भी लोग जन्म लेकर आते हैं, उनको किसी भी बड़ी प्रोब्लम का सॉलुशन कैसे डूणते हैं, डिसीजन कैसे लिया जाता है, किसी भी ब्रेक अप के सदमे से बाहर कैसे निकलते हैं, इमोशनली स्टेबल कैसे होते हैं, किसी भी बिजनिस को सक्सेस्फुल कैसे बनाते हैं, मेहनत कैसे की जाती है, हम क्या है और कौन है? जिंदगी जीने का सही तरीका क्या है? मरने के बाद हमारे साथ क्या होता है? ये ब्रहमांड कैसे बना? क्या भगवान है? और अगर है तो कहां है? क्या आप भी पुनर जन्म लेंगे? ये लाइफ रियल है या एक इल्यूजन या एक सपना? दोस्तों इस भागवत गीता के ग्यान ने ही एक दुखी और हारे हुए धनुष नीचे गिरा देने वाले अरजुन को महा बारत के महान युद्ध का सरोस्रेश्ट युद्धा और विजेता बना दिया अगर आप भी अपनी जिन्दगी में किसी मकसद को लेकर आगे बढ़ रहे हो तो मेरा यकीन मानो कि आप भी अपनी जिन्दगी की समस्याओं के जंग के मेदान के अरजुन हो और इसलिए उस गीता ग्यान को जानना आपकी चोईश नहीं बलकि आपका अधिकार है इस गीता ग्यान को समझ कर आपको एक बात का जरूर एहसास होगा कि ये असली नौलिज में पहले क्यों नहीं आसिल कर पाया तो ऐसा क्या है आकिर भागवत गीता में और इसका मतलब क्या है भागवत का मतलब है भगवान और गीता का मतलब है गीत यानि कि ऐसा गीत जो भगवान ने खुद अपने मुह से गाया हो भागवत गीता संस्कृत में लिखी गई है लेकिन इसका ट्रांसलेशन आपको बहुत जगह पर हिंदी, इंग्लिश और अलग-अलग भाशाओं में मिल जाएगा वैसे तो भागवत गीता को जितना समझोगे उतना ही कम है लेकिन फिर भी इस वीडियो में मैंने गीता के पूरे 18 अध्याए 700 शलोक पढ़कर उनको आज की जनरेशन के हिसाब से स्टुडेंट के हिसाब से, बिजनिसमेन के हिसाब से अपने करियर में, अपनी लाइफ में, अपनी रिलेशनसिप में और अपनी प्रॉबलम्स में कैसे यूज करते हैं वह बताया है दोस्तों मैं यहाँ पर पूरे 18 चेप्टर कवर करूँगा और कोई भी चेप्टर शुरू करने से पहले मैं आपको यह बताऊंगा कि उसमें आप क्या सीखने वाले हो फिर उस चेप्टर को शोट में समझाऊंगा और उसके बाद उससे सीखने वाली चीजों को डिटेल में समझाऊंगा अगर आपको यह जानना है कि आखिर भगवान को खुद ग्यान देने की जरुरत क्यों पड़ी ये पांडव और कौरव कौन थे और इस महाभारत के युद्ध की शुरुवात कैसे हुई तो आप मुझे नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं मैं उसका भी वीडियो आपको अलग से दे दूँगा तो चलो अब मैं आपको सीधा ले चलता हूँ गुरुक्षित्र के युद्ध के मैदान में जहां पर पांडव और कौरव युद्ध करने के लिए आमने सामने खड़े हैं भागवत गीता अध्याई एक सेना का निरिक्षन दोस्तों गीता के पहले अध्याई से आपको यह सीखने को मिलेगा कि ऐसी कौन सी सबसे पहली चीज है जो आपको लाइफ में आगे बढ़ने से रोकती है बले ही आप में बहुत नौलेज हो आप में बहुत काबिलियत हो लेकिन उस एक चीज की वज़े से आप सही डिसिजन नहीं ले पाते और अपना काम नहीं कर पाते हैं इसके साथ साथ सपने से हकीकत में इंसान कैसे बदल जाता है वहे भी हम जानेंगे कौरवों में दुर्योधन बहुत खुश हो रहा था उसके पास बहुत बड़ी सेना थी भिस्म पितामय थे गुरु द्रोनाचारिय और गुरु क्रपाचारिय जैसे बड़े बड़े योद्धा थे पांडवों की सेना में अरजुन भीम सहीद पांचो पांडव, भगवान क्रिष्ण, अभिमन्यू, द्रोपती के पांचो पुत्रादी थे अब यह युद्ध पूरी तरह से पारिवारिक युद्ध ही था पांडवों और कौरवों के लिए गुरु द्रोनाचारिय और क्रपाचारिय दोनों एक ही थे दादा भिश्म भी एक ही थे साथी साथ पांडवों और कौरवों दोनों खुद भी चचेरे भाई थे लेकिन हर कोई जीतने के इरादे से आ रखा था रण भूमी में जब जोर से युद्ध की गोष्णा के लिए संखनाद हुआ तो अरजुन ने अपने सार्थी भगवान कृष्ण से कहा कि हे कृष्ण मेरे रथ को दोनों सेनाओं के बीच में एक बार ले जा करके खड़ा कर दो ताकि मैं ये देख सकूँ कि मुझे किन को मारना है ऐसा सुनकर भगवान कृष्ण ने अरजुन के रथ को कोरों की सेना के सामने वहां पर ले जा करके खड़ा कर दिया जहां पर कोरों की सेना में अरजुन के दादा भिस्म पिताम और गुरु दोनाचारिये खड़े थे और गुरू दोनाचारिया ने ही अर्जुन को तीर चलाना भी सिकाया था अर्जुन ने युद्ध के मेदान में जिदर भी देखा वहां दोनों तरफी सिर्फ परिवार वाले नजर आ रहे थे ये देखकर अर्जुन बहुत दुखी हो गए और कृष्ण से बोले यहां तो हर कोई मेरा सगा सम्मंदी ही है मैं अपने ही लोगों को युद्ध में नहीं मार सकता मुझे इस राज्जे के लिए तो क्या अगर कोई तीनों लोक भी दे तो भी मैं ऐसा युद्ध नहीं करूँगा जिसमें मुझे अपनों को ही मारना पड़े इस तरह से अरजुन पूरे दुखी होकर और खुद को कोस्ते हुए अपने धनुष्ट को छोड़ कर रत में वापस जाकर बैट गए दोस्तों गीता के इस फर्ष्ट सेप्टर से हमें यह सीखने को मिलता है कि वास्तविक्ता सोच से अलग होती है हमें नहीं पता होता है कि जब हम कोई काम करने का इरादा लेकर जा रहे होते हैं तो वहाँ पर क्या हो सकता है जब हम किसी बूरी चीज का सामना करते हैं तो हम सहीम खो बेटते हैं और घबरा जाते हैं और घबरा जाने के बाद हम हमारा ही असली रूप भूल जाते भले ही अरजुन युद्ध कला में मास्टर थे और भले ही वो युद्ध करने के लिए मैदान में धनुस उठा कर चले आये लेकिन युद्ध सिर्फ अत्यारों के चलाना जाने से नहीं होता उसके लिए इरादे भी चाहिए होते हैं इमोशनल इस्टेबिलीटी चाहिए होती है मैदान में आकर अरजुन को अपनी ड्यूटी से ज़्यादा फैमली और गुरूंओं से मोह हो गया और उससे फिर वो दुखी हो गया वो युद्ध करने का डिसीजन नहीं ले पाए इससे यह भी सीखने को मिलता है कि जिन्दगी में हमें हमारा कर्म करने से सबसे पहले रोकने वाला कोई होता है तो वो है हमारा मोह यानि कि अटेच्मेंट आप सुबह जल्दी उट सकते हो लेकिन आपको नींद और आलस्य का मोह होता है अरजुन एक शत्रिय थे और युद्ध करना ही उनका काम था और वो युद्ध करने में बहुत अच्छी तरह से ट्रेंड भी थे लेकिन वो अटेच्मेंट में आकर अपना कर्म भूल गए इसलिए अगर लाइफ में आपको चुनोतियों से लड़ना है तो आपको अपने अटेच्मेंट को सेक्रिफाइस करना आना चाहिए दोस्तो इसको आप इस तरह से भी समझ सकते हो मानलो आप किसी से बहुत प्रेम करते हो लेकिन वह मनुष से आपकी प्रेम की कद्र नहीं करते ऐसे में आपको उसका प्रेम पाने का मोह नहीं होना चीए क्योंकि अटेज्मेंट किसी भी तरकाओ जब तक वो है आप अपनी लाइफ के अर्जु नहीं बन पाओगे दोस्तों गीता के दूसरे अध्याई से हमें emotional stability, आत्मा, मरत्यू, फुनर जन्म, decision making के बारे में सीखने को मिलता है और गुसे का सबसे बड़ा region और उसका solution क्या है कैसे आप किसी भी condition में खुस रह सकते हो और मेहनत कैसे करते हैं, यह भी आपको सीखने को मिलेगा जब अर्जुन ने युद्ध करने से मना कर दिया तब सार्थी स्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि अर्जुन, यह तुम्हें अचानक से क्या हो गया? जिस तरह की कमजोर बाते तुम बोल रहे हो वो तुम जैसे महान युद्धा के मुँसे बिलकुल अच्छी नहीं लगती इसलिए अपने इस मन की कमजोरी को छोड़ कर युद्ध के लिए वापस खड़े हो जाओ अर्जुन बोले कि मैं किस तरह से अपने ही गुरू जी दुरोना चारी है वो दादा जी भिस्म पिता मैं को मारने के लिए अपना धनुश चला सकता हूँ क्योंकि ये तो मेरे लिए हमेशा से ही भगवान की तरह रहे है इस युद्ध को करने से अच्छा है कि मैं बिखारी बन जाओ क्योंकि अपनों को ही मारूंगा तो जीत में भी मेरी हार ही है मैं सही और गलत को नहीं समझ पा रहा इसलिए मेरा मार्गदशन करो क्रिश्ण श्री कृष्ण मुस्करा कर अर्जुन को देखने लगे भले कोई इनसान उनसे कुछ मांगे और वो देहिना ऐसा भी कभी हो सकता है क्या यहीं से शुरू होता है भागवत गीता का वो ग्यान जो आपको भी अर्जुन बनकर ध्यान से सुनना और समझना चाहिए श्री कृष्ण बोले कि अर्जुन ये तुझे अचानक से क्या हो गया तुझ जैसे इंसान को किसी दूसरे की मृत्यू को लेकर नहीं डरना चाहिए और वैसे भी तुझे क्या लग रहा है ये लोग तेरे मारने से मर जाएंगे और तु ही इनको मारेगा इन सब लोगों का और तुम्हारा भी पिछला जनम भी था और अगला जनम भी होगा इसलिए जैसा तुम सोचकर धुखी हो रहे हो वह ग्यान तुमारा अधूरा है और रही बात इनकी मृत्यू का तुझे पाप लगनेगी तो ये समझ ले इनको मारने वाला तू नहीं बलकि मैं हूँ तू तो इनकी मौत का सिर्फ एक कारण है और ये लोग मरने के बाद भी मेरे ही पास आएंगे क्योंकि ये लोग शरीर नहीं है बलकि आत्मा है और आत्मा को किसी भी तरह से नष्ट नहीं किया जा सकता आत्मा तो अगले जनम के लिए इस शरीर को उसी तरह से छोड़ देती है जिस प्रकार से तुम अपने पुराने कपड़े बदल कर नए पहनते हो हे अर्जुन जनम देने वाला और मारने वाला मैं ही हूँ और ये बता क्या तु किसी मरे हुए इंसान को जिन्दा कर सकता है अगर तु मरे हुए को जीवन नहीं दे सकता तो जीवित को भी नहीं मार सकता क्योंकि जीवन देने वाला भी मैं हूँ और मारने वाला भी मैं हूँ और इनकी मौत मैंने तेरे ही हातों लिखी है और अर्जुन अगर तुझे ऐसा लगता है कि आत्मा भी मरती है तो ये जान ले कि आत्मा जैसे जन्म लेकर मरती है वैसे ही मरने के बाद प्रकर्ती का चक्र पूरा करने के लिए उसको फिर से जन्द लेना पड़ेगा इस प्रकार से भी आत्मा नश्ट नहीं हुई और जब प्रकर्ती ऐसे ही चलती है तो भला तु इसका जिम्मेदार कैसे हुआ अरजुन जिस क्षत्रिय को जीवन में युद्ध करने का आउसर प्राप्त होता है वो ना केवल भाकेशाली है बलकि उसका तो धर्म और कर्म ही युद्ध करना है और अगर तुने ये युद्ध नहीं किया तो इसका मतलब यह होगा कि तुने अपना धर्म और कर्म अच्छी तरह से नहीं निबाया और इसलिए तेरे नाम के साथ कलंग जुड़ जाएगा और तेरे जैसे अरजुन के लिए तो कलंग उसकी मौत से भी बढ़ा है जो लोग तुझे बहुत सम्मान दिया करते थे वही लोग तेरी बहुत बुराईयां करेंगे तेरी वीरता पर सवाल उठाएंगे पर ही सुख भोगेगा हे अरजुन तुमने आज तक जितना भी सीखा है वो मेरे इस ग्यान के आगे बहुत छोटा है तुम काम करने के पहले ही उसके परिणाम के बारे में सोच लेते हो जबकि तुमें यह जान लेना चाहिए कि फल देने वाला मैं हूँ और कर्म करने वाले हो तुम तुम अपना काम करो मैं अवश्य अपना काम करूँगा इस बात पर अरजुन ने श्री कृष्ण से सवाल किया कि आपने मुझे अपने विचारों को इस्थिर यानि कि अपने इमोशन से और थोट को कंट्रोल करने को कहा है तो ये मैं कैसे करूँ इस पर श्री कृष्ण बोले कि जो व्यक्ति अपने मन की सभी इच्छाओं और अपने सभी कर्मों के फल के बारे में सोचना बंद कर देता है वही इस्थिर भुद्धी कहलाता है ऐसे व्यक्ति को ना तो खुद के साथ बुरा होने से दुख होता है और ना ही किसी अच्छे काम में खुशी होती है जिसके मन से हर प्रकार का डर, भावना और क्रोध नस्ठ हो गये है जो सुब असुब के चकर से बाहर निकल गया है जो इस प्रकार से अपनी इच्छाओं को वस में कर लेता है जैसे कोई कच्छुआ खुद को खुद में ही समेट लेता है उस मनुष्य की बुद्धी स्तिर हो जाती है क्योंकि अपनी इच्छाओं के बारे में सोचते रहने से हमें वो इच्छाएं अच्छी लगने लगती है इच्छाएं अच्छी लगने लगती है तो फिर उन इच्छाओं को पूरा करने का मन करता है जब उन इच्छाओं को पूरा करने में कोई रुकाउट आती है तो फिर हमें गुसा आता है और गुस्सा आने से इंसान पागल हो जाता है और फिर वो अपना कर्म और धर्म भूल कर खुद ही अपनी स्थिती से नीचे गिर जाता है परन्तु अगर कोई अपनी इच्छाओं को वश्मे करके उनका गुलाम नहीं होता तो उसका अंतरमन शुद्ध रहता है और जब शांती ही नहीं पाएगा तो वो खुश कैसे रहेगा बला उसकी हालत तो उस नाव की तरह होती है जिसको उसकी इच्छाओं की हवा किसी भी दिशा में वाह करके ले जा सकती है इस्तिर बुद्धी वाला प्राणी तो उस समुद्धर की तरह है जिसमें चाहि कितनी ही नदियां आके मिले फिर भी उसको कोई फरक नहीं पड़ता और इसी तरह का इस्तिर बुद्धी वाला प्राणी मरत्यू के बाद मेरी ही शरण में आता है दोस्तो अब आते हैं इस चेप्टर के मीनिंग पर आप मेंसे बहुत सारे लोग होंगे जो अपने प्रियजनों को खो देते हैं और आज तक आप लोगों मेंसे जिसने भी अपने प्रियजन को मरत्यू के द्वारा इस संसार से नहीं खोया है उसको भी एह जान लेना चाहिए कि उनकी जिन्दगी में भी उनके किसी सबसे प्रिये यहां तक की खुद की भी मौत एक दिन जरूर होगी लेकिन इससे उदास होने की कोई बात नहीं है क्योंकि खुद भगवान नहीं कहा है कि हम अपने जन्म से पहले भी इस दुनिया में नहीं थे और मौत के बाद भी नहीं रहेंगे तो फिर क्या भाव कोना और यही प्रकरती का नियम भी है और हम कोई शरीड नहीं है जो हमें डरने की जरूरत है हम आत्मा है और उसी का अंश है जिसको हम भगवान कहते हैं और अगर हमें बनाने वाला भगवान है तो फिर हमें उससे ही मिलने का प्रयत्न करना चाहिए ये दुनिया तो मात्र उस इश्वर का एक माया जाल है अब दोस्तों अरजुन डिसीजन नहीं ले पा रहे थे जब भी हम कोई डिसीजन लेते हैं तो एक तरफ हमारा अटेज्मेंट होता है और दूसरी तरफ वो होता है जो हमें करना चाहिए और इसी मोह के चक्कर में हम वो नहीं कर पाते जो हमारा रियल काम होता है और जो हमें लाइफ में सपलता के रास्ते पर आगे ले जाता है उधारन के लिए अगर आपको घर से दूर पढ़ाई करने के लिए या सपने पूरे करने के लिए घर से दूर जाना पड़ रहा है तो आपको अपने परिवार का मोह छोड़ना पड़ेगा इसी तरह से आपको हर डिसीजन में यह देखना है कि आपकी लाइफ में मोह कौन कौन से है और आपके कर्तवे के लिए जरूरी क्या है इसके बाद बात करते हैं कि हमारी प्रोब्लम्स का सबसे बड़ा कारण क्या है और उनका सबसे बड़ा सोलुशन भी क्या है दोस्तो हमारे दुखों का सबसे बड़ा कारण है हमारा अपनी इच्छाओं के बारे में सोचना जब हम अपनी इच्छाओं के बारे में सोचते हैं तो समय बीतने के बाद हम उनको पूरा करने की भी कोशिश करते हैं और जब वो कोशिशे नाकाम हो जाती है तो हमारे अंदर घुस्सा पैदा हो जाता है और घुस्सा ऐसी चीज है जिसको अगर किसी ने शरीर छोड़ने के पहले नहीं छोड़ा तो कभी आप अपने जीते जीखुश नहीं रह पाओगे आप हमेशा अपने आपको समस्याओं से गिरा हुआ ही पाओगे क्योंकि ये दुनिया तो सिर्फ आपका ही रिफ्लेक्शन है अब आप यहे भी बोलोगे कि अगर जिन्दगी में कोई इच्छा ही नहीं रखेंगे तो सक्सेस कैसे हासिल होगी नाम कैसे कमाएंगे तो दोस्तों इसके बारे में भगवान कृष्ण ने कहा है कि सबसे पहले आप अपने कर्म को पहचानिए यानि कि आपके लिए ऐसा क्या करना जरूरी है जो आपको अपना लक्षे प्राप्त करवाएगा और उसके बाद सफल होने की उम्मीद या ऐसफल होने का डर मन में पैदा किये बिना अपने काम को ऐसे करें जैसे वो काम आप नहीं बलके खुद भगवान कर रहे है और इस तरह से आपकी हिम्मत कभी नहीं तूटेगी क्योंकि आपको यह लगेगा कि ये काम मैं नहीं बलके महनत भगवान कर रहे है और इस तरह से आपकी हिम्मत कभी नहीं तूटेगी क्योंकि आपको यह लगेगा ही नहीं कि आप मेहनत कर रहे हो दोस्तों आप गीता के थर्ड चेप्टर में हम जानेंगे कि ऐसी कौन सी दो चीजे हैं जो आपको इस दुनिया में कुछ भी हासिल करके दे सकती है इसमें यह भी जानेंगे कि हम क्या हैं और हमारे अपने मन को अपने काबू में करके अपनी सभी गंदी आदतें कैसे छोड़ें और अपनी मन चाही मंजिल कैसे प्राप्त करें अरजुन बोले हे क्रिश्न आपकी बाते सुनके ऐसा लग रहा है कि जैसे ग्यान कर्म से ज़्यादा सही है लेकिन आप तो मुझे सन्यासी बनने की जग़ युद्ध करने के लिए बोल रहे हो तो आप ये बताईए कि मैं ग्यान का रास्ता अपना कर सन्यासी बनू या कर्म का रास्ता अपना कर युद्ध लड़ू सुनकर क्रिश्न बोले इस संसार में मैंने खुदने ही दो तरह की योग बनाये है योग मतलब ऐसा रास्ता जिससे हम अपना जीवन सफल बनाते हैं उनमें से एक है ग्यान योग और दूसरा है कर्म योग और अरजुन तुम एक मनुश्य हो तुम चाहा करके भी अपने शरीर के कर्मों को पूरी तरह से नहीं छोड़ सकते उधारन के लिए तुमें हर पल सांस तो लेना ही पड़ेगा अगर पेट है तो खाना तो पड़ेगा ही और अगर तुम इन सब को किसी भी शक्ती से रोकना भी चाहोगे तो क्या निश्चित है कि तुम अपनी इच्छाओं के बारे में नहीं सोचोगे कहने का मतलब है तुम से जाने अंजाने में कर्म तो हो ही जाएगा क्योंकि तुम मनुष्य हो और तुम तो वैसे ख्षत्रिय हो तो तुम अपने धर्म से भी बंदे हो इसलिए तुम्हारे लिए सन्यास के रास्ते की जगए कर्म का रास्ता ज़्यादा सही है मतलब ग्यान योग या सांखे योग की जगए कर्म योग ज़्यादा सही है इसलिए तुम यह सोच कर कि यह काम तुम नहीं कर रहे हो बलकि प्रकरती का गुलाम होकर तुम्हारा शरीर कर रहा है फलकि इच्छा किये बिना अपना कर्म योग करो क्योंकि अगर तुम अपने आफ को खुद के कर्म का करता यानि करने वाला नहीं मानोगे तो मैं तुम्हारा करता बनूँगा और जब मैं तुम्हारा करता बनूंगा तो तुम्हें बिना मांगे ही वो सब सुईधाएं, सुख और राज्ये दे दूंगा जिसकी तुम्हें जरूरत होगी बिना महनत किये ही सुख सुईधाओं और राज्ये का भोग किया तो तुम एक चोर कहलाओगे और तुम कभी परमात्मा यानिके मुझसे नहीं मिल पाओगे जिस तरह से महान लोग खाने के लिए नहीं बलकि जीने के लिए खाते हैं उसी तरह से तुम भी परिणाम के लिए नहीं बलकि कल्यान के लिए युद्ध करो हे अर्जुन तुम मनुष्यों में सबसे बड़े हो इसलिए जैसा तुम करोगे ठीक वैसा ही तुमारी संतान या आने वाली दुनिया करेगे अर्जुन अब तुम मुझको ही देख ले मैं तो भगवान हूँ मुझे भला किसी काम को करने की जरूत क्या है पर मैं इसलिए अपना कर्म करता हूँ क्योंकि मनुष्य की आत्मा मेरा ही छोटा सांस है और जैसा मैं करूंगा वैसा ही पिर मनुष्य करेगा और इस तरह से तो पूरी शर्ष्टी ही नस्टो जाएगी कोई अगर तुमारा साथ भी ना दे या तुमारी आलोचना भी करे तो तुम उनको बिना कुछ कहे सिर्फ अपना कर्म करते जाओ और ऐसा करने पर वह मनुष्य भी कुछ समय बाद तुमारे जैसा ही करने लग जाएगा जो व्यक्ति है सोचता है कि वह कर्म खुद करता है उससे बड़ा मुर्ख और धुकी इस दुनिया में और कोई नहीं है और ग्यानी लोगों के दुआरा ऐसे मुर्खों को कभी नहीं छड़ा जाना चाहिए इसलिए अरजुन तु भी अपने आपको इस कर्म के बंदन में ना बांद कर बिना किसी आशा के दया के और पच्चतावे के अपना युद्ध कर अरजुन खुद का धर्म और कर्म दूसरों के धर्म और कर्म से ज़्यादा अच्छा समझा जाना चाहिए भले ही हमारे खुद के धर्म में और कर्म के पालन करने में कोई कमी रह जाए अरजुन ने फिर सवाल किया कि अगर मनुष्य उसी परमात्मा का अंश है तो उससे गलतियां क्यों हो जाती है और वो बुरे काम क्यों करता है भगवान श्री कृष्ण बोले कि मनुष्य शरीर भोग विलास करना चाहता है क्योंकि उसकी प्रकरती वैसी ही है इसलिए अगर उसकी इच्छा पूरी नहीं होती तो उसको क्रोध आता है और जिस तरह धुहें की वज़े से आग दिखाई नहीं देती उसी तरह से काम और क्रोध की वज़े से मनुष्यों को अपना धर्म, कर्म और परमात्मा दिखाई नहीं देते और इसी वज़े से क्रोध और कामनाओं में आकर मनुष्य अपनी इंद्रियों और मन पर नियंतरन खो देता है और ना चाहते हुए भी बुरे काम और गलतियां कर बेटता है अर्जुन तु हमेशा याद रखना, इस शरीर से ज़्यादा शक्ति शाली है इसकी इंद्रिया, इंद्रियों से ज़्यादा शक्ति शाली है मन, मन से शक्ति शाली है भुद्धी, और भुद्धी से ज़्यादा शक्ति शाली हो तुम, यानि कि तुम आत्मा, इसलिए अर् बुद्धी मन को वश्म करेगी मन इंद्रियों को वश्म करेगा और इंद्रियां शरीर को यानि कि तुमारे बुरे करमों को दोस्तों आप श्री कृष्ण की कही गई बातों को हम आज की लाइफ के हिसाब से समझते हैं देखो इस दुनिया में रिजल्ट दो ही चीजों से आते हैं ग्यान और कर्म मिन्स नॉलेज और एक्षन लेकिन दोनों अलग अलग हैं आज की दुनिया में हम दोनों चीजों को आपस में रिलेट करके देखेंगे हमारी लिए नॉलेज भी उतना ही जरूरी है जितना एक्षन नॉलेज का मतलब यह है नहीं है कि आप सिर्फ एक्जाम पास करने के लिए सलेबस को रटते हो बलकि नॉलेज का मतलब यह है कि आप सबसे पहले यह जानो कि आपके गोल्स क्या है आपकी capabilities और आपके issues क्या क्या है और इन सब को मिलाकर goals तक पहुँचने की आपकी planning क्या है ये है आपका knowledge यानि की ग्यान योग इसके अलावा आपको एक और चीज जाननी चाहिए कि मेरे भाई आप शरीर नहीं हो आप एक आत्मा हो आपकी आत्मा यानि आप खुद अपने emotions अपनी thoughts और अपनी activities से बहुत उपर हो और अगर आप ऐसा सोचोगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आप 99% नहीं बलकि 100% अपनी problem से उपर उठ जाओगे इसके बाद इस chapter में दूसरा रास्ता बताया गया है कर्म योग यानि कि आपके शरीर के actions actions के लिए भगवान ने ये बोला है कि हमें कभी यह नहीं सोचना चाहिए कि काम हम कर रहे हैं और जब हम यह सोचेंगे कि काम नहीं कर रहे तब इसके दो फाइदे होंगे एक तो यह कि आप अपनी महनत के result को लेकर tension में नहीं रहो और दूसरा यह कि आप emotionally stable होकर अपनी best महनत कर पाऊ इसके साथ साथ आपको कभी भी अपने बुरे या अच्छे result को खुद पर लेकर दुख नहीं करना चाहिए क्योंकि श्री कृष्ण की बातों के अनुसार मनुस्य को सिर्फ कर्म करने का अधिकार दिया हुआ इसके अलावा आप अपनी किसी भी बुरी आदत से कैसे छुट करा पाएं इसको बहुती आसान सब्दों में बताया गया है कि आप अपने आपको उस परमात्मा का ही छोटा सा रूप यानि की आत्मा समझो और आत्मा के ध्यान से अपने ब्रेन को और ब्रेन से अपने मन को काबू में करोगे और इसके बाद में आपका मन अपने आप आपके सभी फिजिकल सेंसिज यानि की इंद्रियों को काबू में कर लेगा और जब आपकी इंद्रियां आपके काबू में हो जाएगी तब भूरी आदत छोड़ना तो क्या कुछ भी मुश्किल नहीं है भागवत गीता अध्याय 4 दिव्य ग्यान गीता के चोथे अध्याय से हम जानेंगे कि भगवान कब और किस रूप में धर्ती पर आते हैं भगवान को कैसे प्राप्त किया जाता है गुरू से ग्यान कैसे लिया जाता है ग्यान लेना क्यों जरूरी है श्री कृष्ण बोले कि अर्जुन जो महान गीता ग्यान में तुझे बता रहा हूँ वो मैंने बहुत पहले ही इसी प्रत्विवर बताया था लेकिन समय के साथ वो लुप्त हो गया इस पर अर्जुन बोले कि हे कृष्ण आप तो भी वर्तमान काल में हो तो आप बहुत पहले के समय में ऐसा कैसे कर सकते हो श्री कृष्ण बोले कि अर्जुन तुझे नहीं पता कि तेरे और मेरे कितने जनम हो चुके है जब जब इस संसार में धर्म का नाश होता है तब तब मैं अधर्म का नाश करने इस धर्ती पर मानव रूप में आता हूँ और कर्म करके अपना शरीर यहीं छोड़ कर वापस चला जाता हूँ जिस तरह से कोई शिश्य मुझे बहुत प्रेम करता है उसी प्रकार से मैं भी अपने शिश्यों से बहुत प्रेम करता हूँ मैंने भले ही इस संसार को बनाया है लेकिन मैं फिर भी यह नहीं सोचता कि यह मैंने बनाया है इसलिए मनुश्य को भी करम करते समय यह नहीं सोचना चाहिए कि मैं कर रहा हूँ जो मनुष्य किसी भी करम के फल और सुक दुख से परे होकर कर्म करता है वही सबसे अच्छा है जिसको अपने शरीर पर कोई घमंड नहीं होता उसको वश में रखता है वही मनुष्यों में सबसे उंचा है और अरजुन जो मनुष्य इस धर्ती में खुश नहीं रह पाता वो परलोक में भी खुश नहीं होता इसलिए किसी भी मनुश्य को अपने गुरू को पहचान कर अपनी इंद्रियों को जीत कर अपना लालत छोड़ कर उनकी सेवा करके उनसे वह ग्यान सीखना चाहिए जिस से बड़े बड़े पापी भी मेरी शरण में आ जाते हैं जिस तरह से आग सूखी लकडियों को जला देती है उसी तरह से गुरू से सीखाओा ग्यान भी हर अज्यान को मिटा देता है हमेशा कर्म करने वाला और हमेशा मुझ में शरद्दा रखने वाला ही मुझको प्राप्त कर पाता है इसलिए जिसने भी कर्म योग से सभी कर्मों को और खुद को एकरता मानते हुए परमात्मा को अरपन कर दिये हैं एसे मनुष्य को उसके कर्म कभी नहीं बांदेते इसलिए अरजुन तू भी मेरे इस दिये हुए ग्यान से यह समझ कि कर्म तू नहीं बलकि मैं कर रहा हूँ दोस्तो इस चोथे चेप्टर में यह साफ का आ गया है कि जब भी धर्ती पर मानवता का नाश होता है और निगेटिव एनरजी लोगों में ज़्यादा होती है तब तब भगवान किसी भी रूप में आकर धर्म को फिर से इस्थापित करते है इसमें यह भी बताया गया है कि अगर किसी से आपको कुछ सीखना है तो सबसे पहले आपके मन में उसके प्रती रेस्पेक्ट होनी चाहिए कोई लालच नहीं होना चाहिए और बुरी भावना भी नहीं होनी चाहिए और ये नौलिज लेना और सीखना हमारे लिए जरूरी क्यों है क्योंकि हम चाहें किसी भी फिल्ड में हो ओव्यस सी बात है कि हमें उस फिल्ड के गुरूं से ग्यान तो लेना ही पड़ेगा और ग्यान ऐसा तरीका है जो इस लाइफ में आपके टार्गेट से और उस लाइफ में आपके परमात्मा से मिला सकता है भागवत गीता अध्याई पांच कर्म सन्यास योग भागवत गीता के पांचवे चैप्टर में हम जानेंगे कि अपने गोल्स को कैसे प्रात्त किया जाता है और किस तरह से हमारा शरीर हम को आलस में बांधने की कोशिश करता है अर्जुन बोले फेर श्री कृष्ण मैं अभी भी यह नहीं समझपा रहा हूँ कि मेरे लिए कर्म ज्यादा अच्छा है या कर्मों से सन्यास श्री कृष्ण बोले देखो अर्जुन भले ही सन्यास और कर्म दो अलग अलग रास्ते हों लेकिन दोनों की मन्जिल एक ही है और वो है भगवान जो व्यक्ति अपने मन को भठकने नहीं देता जो कर्म करके भी यह समझता है कि कर्म उसने नहीं बलकि परमात्मा ने किया है और जो सभी जीव जन्तुओं को उसी परमात्मा का हिस्सा मानता है वह मनुष्य मरने के बाद परमात्मा में ही मिल जाता है महान पुरुष अपना हर काम खुद के विचारों को साफ करने और दूसरों का कल्यान करने के लिए ही करते हैं परमात्मा कभी भी मनुश्यों को बुरा काम करने के लिए नहीं उकसाता बलकि लोग खुद ही अपने क्रोद और मोह में आकर बुरे कर्मों के साथ-साथ उनके फलों का भी निर्मान करते हैं मैं तो बस उनका फल उनी को वापस देता हूँ इस शरीर को चाहे कितना ही सुख दे दो उसकी इच्छाएं तब भी पूरी नहीं होती इसलिए अर्जुन तेरे जैसे बुद्धिमान व्यक्ति को शरीर की इच्छाओं में मन नहीं लगाना चाहिए इस संसार का असली योगी तो वो है जिसने अपने शरीर का नास होने से पहले अपने क्रोधखा नास कर लिया हो जो संपूर्ण प्राणियों का हित करता है जिसका मन किसी भी कर्म में नहीं बंदता और जो अपने भटकते हुए मन को एक जगह केंद्रित करके परमात्मा को याद करता है वही व्यक्ति सुखी भी है और परमेश्वर सहीत सब का प्यारा भी हे अरजुन ये इंद्रिया मन बुद्धी इच्छा आशा डर और क्रोध ही तेरे दुश्मन है इनका त्याग कर दोस्तो हमारी बोड़ी यानि की शरीर हमेशा रिलेक्स रहना चाहता है क्योंकि बाई नेचर शरीर एक निर्जीव चीद ही है अगर उसमें आत्मा ना हो तो लेकिन हम यह सोच लेते हैं कि मैं तो शरीर हूँ ये मेरी आखे हैं ये मेरे हाथ हैं और अब मेरा शरीर मुझे सोने के लिए बोल रहा है तो इसका मतलब यह है कि आपका शरीर आपकी बुद्धी पर भारी पड़ चुका है इसलिए आपको यह समझना होगा कि आप आत्मा हो और इस शरीर को आप अपनी बुद्धी से जिस तरह चलाना चाहोगे वह वैसा ही चलेगा दोस्तों जो रास्ते भागवत गीता में बताए जा रहे हैं वह मनुश्य को परमात्मा से मिला देते हैं और अगर आप इन सब बातों को अपनी लाइफ में उतारोगे तो आप अपने सपनों को तो आसानी से हासिल करी लोगे जैसे कि कहा गया है कि भगवान की प्राप्ति के लिए मन को वश्मे करना बहुत जरूरी है ठीक उसी प्रकार से आपको अपनी लाइफ में भी मन्जिल हासिल करने के लिए मन को वश्मे करना बहुत जरूरी है भागवत गीता अध्याई 6 ध्यान योग भागवत गीता के छटे अध्याय में हम जानेंगे कि एक योगी क्या होता है और योगी कैसे बनते हैं यानि कि आज की लाइफ में बोले तो वह है इंसान जो अपनी लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहता है इसके साथ साथ हम यह भी जानेंगे कि क्या होगा अगर आपने इस जीवन में बहुत महनत करी लेकिन फिर भी आपकी डेथ होने से पहले आपका सपना पूरा नहीं हुआ श्री कृष्ण बोले केवल अपने सांसारी कर्मों को त्यागने वाला ही योगी नहीं होता बलकि जो व्यक्ति करने योगे सब काम को करता हुआ उनके फल का लालच नहीं करता वही असली योगी कहलाता है जो व्यक्ति अपने मन को जीत लेता है तो उसके लिए इस अंसार में और कुछ भी जीतना जरूरी नहीं होता और जिसका मन इधर-अधर भटकता रहता है उसके लिए इस संसार में कुछ भी पाना आसान नहीं होता क्योंकि हमारा गुलाम मन हमारा मित्र होता है और अगर हम उसके गुलाम बन जाते हैं तो वो हमारा सबसे बड़ा शत्रू बन जाता है जो व्यक्ति अपने मन के और संसार के किसी भी विचार, वासना या वस्तु से मोहित नहीं होता और जो मित्र, दुश्मन, महात्मा, पापी, जीव, जन्तु, आदी के प्रती समान दया भाव रखता है वही योगी की असली निशानी होती है अरजुन और जब इस तरह का योगी भाव आने लगे, तो बिना किसी आशा के, बिना किसी भाई के, अपने मन को मित्र बना कर मेरा ध्यान करना चाहिए ऐसा योगी नींद और भोजन भी उतना ही करता है, जितना आउश्यक हो ऐसा योगी उसी तरह से अपने वचन पर इस्तिर रहता है, जैसे पूरी तरह रुकी हुई हवा में दीपक की लो होती है जब जब भी उसका मन भटके, तब तब उसको उस इच्छा को वसमे करके फिर से मन को केंद्रित करना चाहिए और जब योगी इस संपूर्ण ध्यान की अवस्था में आ जाता है, तो बड़े से बड़ा दुख भी उसको उसके स्थान से नीचे नहीं गिरा सकता अरजुन ने कहा, मगर हे कृष्ण, यह मन बहुती चंचल और हटीला है इसको एक जगह पर रोकना हवा को एक जगह पर रोकने की तरह बहुत मुश्किल है श्री कृष्ण बोले, हाँ यह सत्य है कि मन को वश्मे करना बहुत कटिन है लेकिन यहे भी जान लो कि बार बार योगा भ्यास और आत्म विश्वास से असंभव को संभव बनाये जा सकता है अर्जुन ने फिर पूँचा कि हे कृष्ण अगर कोई योगी इस तरह से ध्यान केंदित करके योग करे लेकिन अगर अंतिम समय में किसी कारण वस उसका मन भागने लगे तो क्या उसकी पूरी महनत शुनने हो जाएगी श्री कृष्ण बोले नहीं अर्जुन निरंतर परमात्मा की तरफ बढ़ना हर आत्मा का अधिकार है अगर किसी कारण वस वह योगी आत्मा योग की रहा से विजलित भी हो जाती है तो भी उसको योग ब्रष्ट पुन्य पुरुसों के लोक में कई वर्स सुक और आनंद मिल जाता है और वहाँ पर वह ध्यान ब्रष्ट योगी भी सुक में समय बिता कर फिर से किसी पुन्यात्मा के परिवार में जन्म ले लेता है और इस तरह से उस आत्मा की आत्रा वहीश शुरू हो जाती है जहां पर उसने पिछले जन्म में समाप्त करी थी और इस प्रकार से उसे एक नया रूप नया जीवन परमात्मा से मिलन के प्रियत्न के लिए फिर से मिल जाता है अर्थार्थ उसका पिछले जीवन में किया गया योग बेकार नहीं जाता लेकिन लगातार प्रियत्न करने वाला योगी इसी जन्म में अपने जीवन चकर से मुक्त हो कर पर्मात्मा में विलीन हो जाता है एक योगी तपस्वियों और विद्वानों से भी शरेष्ट है इसलिए अरजुन तु भी योगी बन क्योंकि जो योगियों में भी परम होता है वह मेरा भी परम प्रिय होता है दोस्तों हर वो इंसान जिसकी आँखों में कुछ बड़ा करने का सपना है उसको अरजुन की तरह ही एक योगी बनना चाहिए योगी वो इंसान है जो पूरी तरह से इमोसिनली बैलेंस्ड है न्यूट्रल है जो दूसरों की बाते माइंड नहीं करता और हमेशा अपने टार्गेट को पूरा करने के लिए मेहनत करता है लेकिन दोस्तों जिन्दगी का किसको पता भगवान ना करे की ऐसा हो कि कोई इंसान उसके सपने पूरे होने से पहले ही मर जाए तो उसकी तो मेहनत किसी काम की ना रही और सपने सपने ही रह गए पर एक बहुत ही सेक्रेट बाद भगवान कृष्ण ने इस अध्याय में यह बताईए कि अगर आप मेहनत कर रहे हो और आपने बहुत एक्सपिरियंस गेन कर लिया है बहुत नॉलेज हासिल कर लिया है लेकिन फिर भी आपको मनजिल नहीं मिली और किसी रीजन की वज़े से परमात्मा न करे ऐसा हो पर आपकी डेथ हो जाए या सपने के लिए महनत करते करते बूड़े होकर मर जाओ तो इस केस में चाहे आपको जीते जी फल मिले या ना मिले मरने के बाद में आपको स्वर्ग में अपने करमों के अनुसार पूरा सुख मिलेगा और जब आपके अच्छे करमों का बेलेंस खतम हो जाएगा तो आप फिर से धर्ती पर जन्म लेकर आओगे और बाई नेचर आप ऐसे माहुल या घर में जन्म लोगे जिसमें आपको पिछले जन्म के ग्यान वाला लेवल नेचरली ही मिल जाएगा और आपको उसके आगे की महनत करने के लिए फिर से एक पूरी नई जिन्दगी मिल जाएगी ऐसा मैं नहीं श्वयम कृष्ण ने योगी के बारे में बताते हुए इस गीता के छटे चेप्टर के स्लोक नमबर 37 से लेकर श्लोक नमबर 45 तक यही बात कही है और ये भी कहा है कि ये उनके लिए एप्लिकेबल है जो सच में बहुत बहुत महनत करते हैं यह भागवत गीता सार आप यूटूब के जीत फिक्स चैनल पर सुन रहे हैं भागवत गीता अध्याय साथ भगवान का ग्यान भागवत गीता के साथवे चेप्टर में बताया गया है कि इश्वर किस तरह से इस संसार को चलाते हैं इश्वर को कौन से भक्त बहुत अच्छे लगते हैं इंसान भगवान को क्यों नहीं जान पाता है भगवान कृष्ण बोलते हैं कि हे अर्जुन अब मैं तुझे वो बाते बताने वाला हूँ जिनको जानकर तुझे इस संसार में दूसरा कोई सा भी ग्यान जानने की जरूत नहीं पड़ेगी हजारों लोगों में से कोई एक मुझे प्राप्त करने की कोशिश करता है और एसे हजारों कोशिश करने वालों में से कोई एक ही मुझे बहुत समर्पन के साथ प्रेम करता है मेरे दो रूप हैं एक जड़ रूप यानि की जिसमें प्रत्वी, अगनी, जल, वायू और आकास के साथ-साथ मन, बुद्धी और एहंकार है वहीं दूसरा चैतन रूप जिसमें इस रष्ठी का चक्र है समय को भी मैं ही चलाता हूँ जल, सूरज, चंद्रमा, ओमकार में मैं ही हूँ प्रत्वी की सभी पवित्र गंद, अगनी और भुद्धी जीवियों का तेज, तपस्वियों का तप, धर्मों का पवित्र कर्म, बल्वानों का बल, और अलग-अलग समय कालों का भीज भी मैं ही हूँ इस संसार के लोग संसारी गुणों के गुलाम हैं, इसलिए मुझे नहीं जान पाते, और वास्तों में तो ये संसारी गुण भी मेरी ही माया है, मगर जो मनुष्ये, इस मेरे ही माया जाल को तोड़ देता है, वो मेरा हो जाता है माया जाल में फसे हुए मुर्ख लोग मेरी शरण में नहीं आ पाते हैं कोई भी भक्त चार तरह से मेरी पूजा करता है कोई प्राप्ती चाहने वाला कोई दुख के संकट में याद करने वाला मुझे जानने की इच्छा रखने वाला या फिर मुझे पहले से ही जानने वाला लेकिन इन में से मुझे अत्यंत प्रेम करने वाला ज्यानी बहुत पसंद है ये चारों ही तरह के भक्त दयावान होते हैं लेकिन ज्यानी पुरुस्तो मानो जैसे मेरा ही रूप हो और ग्यानियों में भी जो व्यक्ति मुझे बहुत सारे जन्मों से मानता आया है वो म्रत्यू के पस्चात मुझ में ही समा जाता है जो लोग किसी इच्छा पूर्ती के लिए अगर किसी देवता की भक्ती करते हैं तो मैं उन भक्तों की आस्ता उनी देवताओं में स्थिर कर देता हूँ और वो भक्त उनी देवताओं को प्राप्त हो जाते हैं लेकिन यह फल ज्यादा समय तक नहीं चलता और अगर कोई भक्त अगर किसी भी प्रकार से मेरी ही पूजा करता है तो उसे मैं अपना ही बना लेता हूँ जो मुर्ख मुझे जन्म लेने और मरने वाला मानते हैं वो मुझे प्राप नहीं कर पाते मैं भूतकाल, वर्तमान और भविश्य को पूरा जानता हूँ जबकि श्रद्दा रहित लोग मुझे भी नहीं जान पाते जो भक्त इस सांसारिक मोह और माया को छोड़ कर श्रेष्ट कर्मों का आश्रन करके मेरी भक्ती करते हैं वो इस मुर्त्यू से मुक्त होकर मुझे में ही समा जाते हैं तो दोस्तों आज के समय के हिसाब से इस चैप्टर का मतलब आप इस तरह से निकाल सकते हैं जब आप अपनी लाइफ में कोई टार्गेट सेट करते हो तो आप टाइम बीतने के बाद टार्गेट को भूलने लगते हो क्योंकि डिस्ट्रेक्शन्स बहुत सारे होते हैं जैसा स्री कृष्ण ने बताया कि माया जाल में फसा हुआ व्यक्ति भगवान को भूल जाता है ठीक वैसे ही कई बार बहुत मेहनत करने वाला व्यक्ति भी रहा से भटक जाता है और सोचने लगता है कि ये टार्गेट वार्गेट सब बेकार है लाइफ के मजे लो कल को पता नहीं रहूं या ना रहूं और इस तरह के लोगों को गीता में मुर्ख कहा गया है जो इतना भी नहीं जानते कि ये डिस्ट्रेक्शन तो खुद मेहनत करने वालों को आजमाते हैं कि ये इनसान उसमें उलज के रह जाएगा या इसको पार कर जाएगा और इस तरह से लगातार भी ना भटके जो हार्ड वर्क करता है उसी को सक्सेस मिलती है भागवत गीता अध्याय आठ भगवान की प्राप्ती भागवत गीता के आठवे चेप्टर में आप जानेंगे कि भगवान क्या है और उनको कैसे प्राप्त किया जा सकता है देवता कौन है ये संसार कैसे चलता है और क्यों हमें आज से ही हार्ड वर्क में लगना चाहिए अरजुन बोले ये कृष्ण ये परम भ्रम क्या है आध्यात्म क्या है कर्म क्या है ये संसार क्या है और ये देवता कौन है इस संसार का फैसला कौन करता है और कोई योगी आपको कैसे पहचानता है श्री कृष्ण बोले भ्रम परम अक्षर है आध्यात्म जीवों का स्वरूप है कर्म भूतकाल का एक ऐसा त्याग है जिससे वर्तमान में परिणाम उत्पन्न होते है हमेशा उत्पन्न और अंत होने वाले का नाम संसार है जिनको शास्त्रों में परम पुरुष बताया गया है वही देवता है इस संसार का फैसला करने वाला मैं ही हूँ और जो भी पुरुष अपने अंतकाल में जिस जिस भाव को याद करता हुआ और अपने ध्यान को ब्रकुटी में केंद्रित करके शरीर छोड़ता है तो वह उसी भाव को प्राप्त होता है इसलिए मेरा इस्मरंड करने वाले सदेव मेरे पास ही आते हैं इसलिए अरजुन तू भी मुझे में ही ध्यान रखके युद्ध कर जिससे की तू मुझे ही प्राप्त होगा जो लोग हमेशा मुझे याद करते हैं वह भावत आसानी से मेरे पास आ जाते हैं और जो मेरे पास आ जाता है, उसके दुख और मरत्यु चक्र समाप्त हो जाते हैं, ब्रह्मा का एक दिन एक हजार युगों का होता है, और एक रात भी एक हजार युगों की होती है, ब्रह्मा के दिन की सुबह में ही संपूर्ण संसार का निर्माण होता है, और रात के आरंब अब में ही वह संसार फिर से ब्रह्मा में समा जाता है और हर दिन ऐसा ही चक्र चलता रहता है लेकिन जो मेरे भक्त होते हैं वो जल्दी ही इस चक्र से मुक्त हो जाते हैं अर्जुन अब मैं तुम्हे वह दो रास्ते बताऊंगा जिन से होते हुए ही लोग या तो परमगती क प्राप्त होते हैं या फिर इस संसार में वापस आते हैं जब सूर्य का प्रकास रहता है शुक्ल पक्स होता है और सूर्य उत्राइन में होता है तब शरीर छोटने वाले कर्म योगी मेरे पास हमेशा के लिए आ जाते हैं जब रात्री होती है क्रिश्न पक्स होता है और सूर मोके फलो का मोह छोड़ कर परम भ्रम को प्राप्थ होता है दोस्तो इस चेप्टर का आप आजकल की लाइफ के लिए इस तरह से मिनिंग निकाल सकते हो कोई भी वो मंजिल जिस पर आप हमेशा के लिए अपना नाम दुनिया के सामने लिखना चाहते हो उसके लिए आपको बहुत हार्ड वर्क करना पड़ेगा क्योंकि जैसा श्री कृष्ण ने बताया कि ये संसार का चक्र बहुत बड़ा है और लोग आते रहते हैं और लोग जाते रहते हैं लेकिन जिन लोगों को अपनी लाइफ में कुछ ऐसा करना है जिसकी वज़े से उनका नाम हमेशा के लिए दुनिया में हो जाए उन लोगों को ग्यान योगी और कर्म योगी बनना पड़ेगा ब्रह्मा का जो एक दिन है उसका मतलब है कि ये यूनिवर्स बहुत पहले से है और बहुत आगे तक चलेगा और इंसान की लाइफ उस यूनिवर्स के सामने बहुत बहुत छोटी है इसलिए ऐसा ना हो कि आफ लाइफ में सिर्फ सपने सजो के बेट जाओ और ब्रह्मा जी की शाम हो जाए भागवत गीता अध्याइनो अत्यंत गुत ग्यान भागवत गीता के नाइंथ चेप्टर में हम जानेंगे कि जब हम अलग-अलग देवताओं की पूजा करते हैं तो उससे क्या होता है इसी को हम प्रेक्टिकल लाइफ में लाकर भी जानेंगे श्री कृष्ण बोले कि हे अरजुन अब मैं तुझे बहुत ही गुपत और बड़ा ग्यान देने वाला हूँ वह मनुश्य जो मुझ में सुरद्दा नहीं रखते वह इस संसार में बार-बार दुख भोगने के लिए आते रहते हैं और जाते रहते हैं मैं ही इस संसार को बार-बार बनाता हूँ और मिटाता हूँ मैं ही मनुश्यों को उनके कर्मों के अनुसार फल देता हूँ पुनर जन्म देता हूँ लेकिन मुझे मेरे काम का बिलकुल भी मोहे और एंकार नहीं है मैं यह कर्म करते हुए भी इस कर्म के बंदन में नहीं बंदता सब कुछ करके भी मैं नहीं मानता कि मैं कुछ करता हूँ मेरी माया जाल में फसने वाले और मुझे नहीं समझने वाले मुर्ख लोग और बेकार की आशा और बेकार काम करने वाले लोग हमेशा इसी संसार में फसे रह जाते हैं जो वेदों को पढ़के स्वर्ग प्रात्ति के लिए मेरी पूजा करते हैं वे लोग इंदर के स्वर्ग का आनंद भोगते हैं लेकिन उनके स्वर्ग के सुख तब तक ही चलते हैं जब तक उनके मानव जीवन के पुन्ने खत्म नहीं हो जाते और जब उनके पुन्ने खत्म हो जाते हैं उनको वापस इसी प्रत्विफर जन्म लेने आना पड़ता है किन्तु जो मुझ में मतलब परमेश्वर को ही सब कुछ मान कर अपने करम फल को त्याग कर निरंतर प्रेम करते हैं मैं उनकी नाकेवल सभी आवशक्ताएं पूरी करता हूं बलकि उन्हें सदा के लिए मेरी शरण में भी लेता हूं देवताओं को पूजने वाले देवताओं के पास पित्रों को पूजने वाले पित्रों के पास राक्षसों को पूजने वाले राक्षसों के पास और मुझे मानने वाले सदा मेरे पास ही आते हैं। देवताओं, पित्रों और भूतों को पूजने वालों का ज्ञान सीमित होता है। और उनको फिर से इस मर्थ्यू लोक में आना पड़ता है। इसलिए अरजुन, तू भी अगर कुछ खाए, दान करे, तब करे और कर्म करे, तो मुझे में ही अरपन करके करना, इस प्रकार से तू मुझे को ही प्राप्त हो जाएगा। मेरे लिए प्रिये और एप्रिये सब बराबर हैं। यहां तक कि अगर कोई बहुत ही दुराचारी हो, चाहे इस्तरी पुरुष हो, चाहे राजा या विखारी भी हो, तो वह भी मुझे में आसकत होकर इस बहुत सागर से तर जाता है। वाले लोगों से दूर रहना चाहिए। और जो लोग पॉजिटिव रहते हैं, जिनकी जिन्दगे में कुछ करने का मकसद है, उनकी रेस्पेक्ट करनी चाहिए। क्योंकि आज बले ही वो कुछ ना हो, लेकिन जैसा भगवान ने कहा कि जैसी भावना, वैसा नतीजा, तो उस प्रकार से सही रास्ते पर चलने वाले एक दिन वन्जिल तक पहुँच ही जाते हैं। भागवत गीता अध्याईदस भगवान की महीमा श्री कृष्ण बोले अर्जुन तु मेरा सच्चा मित्र है और मुझसे प्रेम करता है इसलिए अब मैं तुझे मेरे बारे में बताता हूँ मेरे जन्म को कोई नहीं जानता लेकिन जो यह जानता है कि मैं कभी नहीं जन्म लेने वाला और कभी नहीं मरने वाला हूँ वही सब से बड़ा ज्यानी है ग्यान और मुर्खता सत्य और जूट सुख और दुख मन और बुद्धी रचना और नाश कीरती और अपमान सहीत सभी भाव वास्तों में मैं ही तो हूँ इस संसार में जहां जहां जिसकी भी पूजा होती है वह वास्तों में ही हूँ जो लोग मुझ मे मन और प्राणों को और पन करते हैं उनके ग्यान के अंधकार को मैं ही ग्यान के उजाले से रोशन करता हूँ इस पर अरजुन बोले कि है क्रिश्न आपने जो अभी तक खुद के बारे में बताया है उन सब बातों को मैंने मान लिया है लेकिन आपकी बाते मेरा और ज्याद कोई अंत नहीं है लेकिन फिर भी मेरी जो भी जानकारी तेरे लिए जानना जरूरी है उससे मैं तुझे बताऊंगा अर्जुन सभी समय मुझसे ही बने हैं भूत वर्तमान और भविश्य भी मैं ही हूँ मैं ही विश्णू सूर्य और चंद्रमा हूँ बैदों में सामवेद देवों में इंद्र और इंद्रियों में मन जीवों में आत्मा पर्वतों में सुमेर रुद्रों में शंकर वस्वों में अगनी और धंडोलत में कुबेर भी मैं ही हूँ जल में समुद्र, ग्रहों में ब्रहस्पती, अडे रहने वालों में पहाड, देवर्शियों में नारद, पैडों में पीपल, हातियों में एरावत, मनुश्यों में राजा, गायों में काम धेनू, सर्पों में सर्पराज, नागों में शेशनाग, राजाओं में यमराज, अक्षरों में ओम, कालों का महाकाल, मंत्रों में गायत्त्री, महीनों में मार्क्षीष, रित्वों में बसंत भी केवल मैं ही हूँ, छलों का जुआ, जीतने वालों की विजय, निश्चे करने वालों का निश्चे और भक्त पुरुशों की भक्ती भी मैं ही हूँ, अर्जुन इस ब्रह्मान में जितना भी जाना और अंजाना है वह सब मैं ही हूँ और मेरा कोई अंत नहीं है। इसलिए है अर्जुन मुझे पूरा जानना तेरे लिए किसी काम का नहीं है। बस तु इतना जान ले कि ये संसार तो मेरे एक छोटे से अंस मात्र से ही चलता दोस्तों इस चेप्टर में आप जान गए होंगे कि ऐसी कोई जगे नहीं है जहां पर भगवान ना हो। और श्री कृष्ण ने यहे भी कहा है कि अर्जुन को ना तो इश्वर को पूरा जानना जरूरी है और ना ही वो पूरा डिटेल में जान पाएंगे। दोस्तों इसक रहसे रिलेट करो कि जैसे भगवान ने कहा कि मैं अनन्त हूँ और तु उतना ही जान जितना तेरे लिए जरूरी है ठीक उसी प्रकार से आपको भी अपनी लाइफ में उन चीजों में अपनी एनरजी और टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए जिनको जानना आपके लिए जर भाकवत गीता के ग्यारहवे चैप्टर में भगवान के विराठ रूप के बारे में जानेंगे अर्जुन बोले हे कृष्ण आपके दिये हुए ज्यान से मेरे संधेह दूर हो गये हैं लेकिन अगर संभव हो तो मैं आपका महान रूप देखना चाहता हूँ इस पर स्री उमें कलतना से परे था भगवान का ना तो कोई आरंब था ना कोई मड्य था और ना कोई अंत्ध था परम्भ्रम से इतना परकास निकल रहा था जितना हजारों सूरत से भी नहीं निकल सकता। नहीं कहीं अंत आप में हरत रहे के अस्त्र सस्त्र हैं हरत रहे के प्रकास और सूर्य हैं स्वर्ग और धर्ती के बीच का पूरा आकास मानो आपसे ही भर गया है कई देवता के समूँ आप में प्रवेश कर रहे हैं कई आपकी वंदना कर रहे हैं तो कई लोग भैभीत होकर हा पहान युद्धाओं को अंत होकर आप में जाता हुआ देख पा रहा हूँ। आपके अनेक तरह के उग्र रूप इस संपूर्ण ब्रहमांड को बहुत उर्जा दे रहे हैं। ए कृष्ण इतने रूपों में आप कौन से हो मैं आपको पहचान नहीं पा रहा हूँ। इस पर कृष्ण बोले मैं हर जगय हूँ और मैं ही समय हूँ। इन सेनाओं के योध्धाओं को नश्ट करने के लिए परकट हुआँ। इन सब योध्धाओं की मोत में पहले ही लिख चुका हूँ, तू तो सिर्फ इनकी मोद का कारण है, मारने वालत तो स्वम मैं ही हूँ, इस पर अर्जुन भहवीत लेकिन गदगद होकर बोले, हे भगवान, आपका यह है रूप देखकर अब मुझे पता लगा, कि क्यों योगी, महर्सी, देवता जैसी आत्माएं आपका पूजन करती है, आप तो सत्य और असत्य से भी परे हैं, आपके इस रूप का वर्णन करने के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है, आप ही इस जगत के पालन करता और विनाशक हो, आपको कोटी-कोटी नमस्कार, आपके लिए हर धिशा से नमस्कार, क्योंकि आपका कोई आदी नहीं है, मध्य नहीं है, और अंत भी नहीं है, हे प्रभु, मैंने जाने अन जाने में आपको भाई, क्रिश्न, मित्र कहा है, और कई बार लोगों के सामने आपका मजाक भी उड़ाया है, मुझे आपके इस सत्य का पता नहीं था, इसलिए अगर संभव हो, तो मुझ आपके इस रूप को देखकर मैं खुश भी हो रहा हूं, और भाईबीत भी हूं, इसलिए अब करपा करके आप अपना प्रसिद्ध चतरबुज विश्नु रूप दिखाईए, मैं आपको मुकुठ, चक्र और गदा के साथ देखना चाहता हूं, इस पर स्री कृष्न बोले कि अर्जुन मैंने तेरे आग्रहे पे वह रूप दिखाया है, जिसको आज तक कोई मनुष्य नहीं देख पाया है, और ना ही देख पाएगा, मेरे इस रूप और अनन्त आकार को देखकर तू व्याकुल भी ना हो, और पागल भी ना हो, और अब तेरी इच्छा अनुसार तू मेरा चतरुभुजी रूप भी देख, इस प्रकार से श्री भगवान ने अपना चतरुभुजी रूप दिखा कर अर्जुन का साहस बनाया, और अनन्त रूप से उत्पन हुई व्याकुलता भी दूर करी, इस पर अर्जुन बोले, कि हे कृष्ण, अब मैं आपके इस रूप को देखकर फिर से शान्त हो गया हूँ, कृष्ण बोले, अर्जुन, जो चतरुभुजी रूप तुमने अभी देखा है, वो बड़ा ही दुरलब है, और इसको देखने के लिए देवता भी तरस्ते हैं, यह चतरुभुजी रूप, किसी भी यग्य, दान, तप, औ और वेद से देखा जा सकता है, प्रन्तु अर्जुन, जो तेरी तरह मेरा परमभक्त है, करतव्य परायन है, वासना और बेर रहित है, वह अंत में मुझे ही प्राप्त होता है, इसलिए मैंने यह रूप तुझे दिखाया है। मैंने इतनी मेहनत तो की ही नहीं थी, और दोस्तो यही महान लोगों का एक गुण भी है, वो मेहनत करते हैं, लेकिन उनको यह भी हावास नहीं रहता, कि वो कितनी मेहनत कर रहे हैं, यह उनके बड़पन को दिखाता है। रूप या फिर निराकार। मुझे में ही लगा, और अगर तेरे लिए मन को वश्मे करना संबव नहीं है, तो तु योग द्वारा मुझे को प्राप्त करने का प्रियत्न कर। जिसके क्रोध और सभी द्वेश समाप्त हो गए हैं, वह भक्त मुझे बहुत पसंद है। अगर तु मन को रोकने के अभ्यास में भी ऐसा फल है, तो तु मेरे लिए ही कर्तव्य परायन हो जा। और कर्म फल का त्याग कर दे। अभ्यास से ग्यान स्रेष्ट है, ग्यान से मुझे परमेश्वर का ध्यान स्रेष्ट है। और इस ध्यान से भी श्रेष्ट है सभी कर्मों के फल का त्याग करना, जिससे तुरंथ ही शान्ती मिलती है। जो व्यक्ति हर तरह के सुक दुख, सस्त्र और मित्र भाव, लाबहानी, मुहे और इच्छा हर तरह के मौसम से मुक्त है और सभी प्राणियों को बराबर देखता है और जो अपने मन और इंद्रियों को पूरी इच्छा शक्ती से वश्मे किये है वही परवानंद के लिए श देवा करते हैं वहे मुझे अतिप्रिय है दोस्तों इस चेप्टर में बताया गया है कि आपको अपने खुद के पुराने अनुभों से सीखना चाहिए एक स्टूडेंट को या एक उस इंसान को जो अपनी लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहता है उसको कम खाना चाहिए और हर तरह की एमोशन में सिर्फ यह सोचना चाहिए कि खुद का सपना कैसे पूरा करूँ यह भागवत गीता सार आप यूटूब के जीत फिक्स चैनल पर सुन रहे हैं भागवत गीता अध्याय 13 खेत्र खेत्रग्य विभाग योग भागवत गीता के 13 चैप्टर में हम जानेंगे कि किस तरह से हमारे एक्षन से रिजल्ट पैदा होता है श्री टिश्न ने कहा कि ये शरीर एक खेत्र की तरह है और जो इसको जानता है उसको खेत्रग्य कहते हैं खेत्र मतलब खेत जिस तरह से खेत में जैसा बीज डालते हैं वह उसी प्रकार का सही समय आने पर फल देता है उसी तरह जीवन में भी जिस तरह का करम फल का बीज मनुश्य डालता है वही बीज समय आने पर उसी प्रकार का फल देता है इसलिए इस शरीर को क्षेत्र कहा गया है यह क्षेत्र और क्षेत्रग्य का गयान बहुत विद्वानों द्वारा बहुत तरीके से कहा जाता है और इस गयान में पांच महाभूत यानि कि प्रत्वी, अगनी, जल, वायू, आकास को मिलाकर मन, बुध्धी, एहंकार और सभी इंद्रियां भी सामिल है इसके साथ साथ इसमें सुख दुख, चेतना, शरीर, धेर्य और विकार भी सम्मिलित है अब परंभ्रम को प्राप्त कराने वाला ग्यान क्या है यह मैं तुझे बताऊंगा मनुस्य में कोई भी खुबी होने पर उसमें किसी तरह का घमण नहीं होना चाहिए किसी भी प्राणी को सताना नहीं चाहिए दूसरों के प्रतिक्षमा भाव होना चाहिए गुरु की सेवा की जानी चाहिए मन और वानी में सरलता होनी चाहिए मन और समस्तिंद्रियों पर पूरा वश होना चाहिए किसी भी तरह के भाव में नहीं बहना चाहिए संतान, जीवन साथी, घर और धन में मोहे नहीं होना चाहिए अच्छे और बुरे में भी मन और बुद्धी की स्तिर्ता होनी चाहिए वासना वाले लोगों से दूरी होनी चाहिए एक कांतवास में मन का शुद्धी करन करना चाहिए मुझ परमेश्वर में पूरी तरह से समरपन और ध्यानमगन रहना चाहिए हे अरजुन अब मैं तुझे परम भ्रम के बारे में कहूंगा वो सर्वव्यापी है वहे सब इंद्रियों के साथ भी इंद्रियों के बिना है और वो निर्गुन होकर भी सबी गुनों के साथ है वहे सबी सजीवों और निर्जीवों में है वहे दूर भी है और पास में भी लेकिन फिर भी जानने में नहीं आता वहे ब्रह्मा की तरह जीवन उत्पन्न करता है विष्णु की तरह पालन करता है और शंकर की तरह विनास भी करता है वहे अलग-अलग कालों में होते हुए भी एक जैसा लगता है और एक ही काल में भी अलग-अलग तरह का होता है वहे माया का भी महा माया है परम भ्रम्मों से भी परम है और सब प्राणियों के साथ उनके हृदे में निवास करता है परन्तु इसके बाद भी यह जानने की योग्य है हे अर्जुन इस प्रकर्ति और पुरुष का भी कोई आरंब नहीं है क्योंकि प्रेम और ग्रिणा और तीनों तरहे के गुण अर्थार्थ, सत, रज और तम भी प्रकर्ति से ही आते हैं कारिय और कारियों को करने वाली इंद्रियां भी प्रकर्ति से ही उत्पन होती है प्रकर्ति से जन्मा मनुष्य प्रकर्ति के ही गुणों को भोगता है और इनी गुणों के भोग के अनुसार ही उसका जन्म और मरंट तै होता है इस तरह से जो भी मनुष्य इस पुरुष और प्रकर्टी के ग्यान को जानता है वह कर्म करता हुआ भी मुझे प्राप्थ होता है और मुझ परमात्मा को हर मनुष्य अपने अलग अलग तरीके से पाता है किन्तु जो मंद बुद्धी होते हैं वहे तो इस ग्यान को सुनकर और मेरी प्रकर्ती जानकर ही मर्त्यू लोक से मुक्त हो जाते हैं जो मनुष्य सभी कर्मों को प्रकर्टी से ही होने वाला मानता है वह अपनी आत्मा को अकर्ता समझ कर इस भल सागर से पार हो जाता है हे अरजुन जिस तरह से आस्मान का पधार्थ काफी पतला होता है और इसलिए वो दूसित नहीं होता उसी प्रकार से यह आत्मा शरीर में सुक्समता से रहती है जिससे यह कभी दुसित नहीं होती इस प्रकार से प्रकर्टी, पुरुष और चेतना के ग्यान से तू भी मुझ परम भ्रम को प्राप्त हो जा दोस्तो इस चेप्टर में यह बहुती बारीके से बताया गया है कि इस तरह से हमारे ही कामों से हमें तकलीफ या खुशी मिलती है मान लीजिए हमारा शरीर खेत की तरह है और हम हैं इसके किसान अब हम जो भी इस खेत में बोएंगे फल भी उसी भीज के अनुसार हमें भहुशे में जाकर मिलता है इसलिए यह हमारे आज के एक्शन्स पर ही डिपेंड करता है कि हमें फ्यूचर में क्या मिलने वाला है भागवत गीता अध्याय चोधय प्रकरती के तीन गुण दोस्तो भागवत गीता के चोधवे चेप्टर में हम जानेंगे कि किस तरह से हमारा स्वभाव और यह संसार तीन गुणों में बटा हुआ है श्रीक कृष्ण बोले हे अर्जुन अब मैं तुझे संसार के उन तीन गुणों के बारे में बताऊंगा जो आत्मा को शरीर के मोह से बांदते हैं और जिने जानकर कोई भी मनुष्य मुझे पा सकता है यह तीनो गुण है सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण सत्वगुण इन सभी गुणों में श्रेष्ठ है और यह ग्यान और सुक से जोड़ता है रजोगुण कामना और आसकती से उत्पन होता है जो की कर्म और उसके फल में बांदता है तमोगुण मनुष्य को भोग विलास, आलस से और नित्रा में बांदता है हे अरजुन, सत्वगुण सुक देता है रजोगुण कर्म करवाता है और तमोगुण मनुष्य को उसके इस्थान से भी बहुत नीचे गिरा देता है किनी भी दो गुणों को वश्मे करने से तीसरे गुण की प्राप्ती होती है जिस पल मन में शांती और ग्यान बढ़ा हुआ लगे उस समय यह माना चाहिए कि सत्थोगुण बढ़ रहा है जिस पल मन में लालच और स्वार्थ का आभास हो उस समय रजोगुण बढ़ता है जिस समय मन में अंधकार विशियों में आ सकती आलस्य और निद्रा हो उस समय मनुष्य में तमोगुण होता है सत्वगुण में मरने वाला मनुष्य परमात्मा को प्राप्त होता है रजोगुण वाला मनुष्य फिर से जन्म लेकर मनुष्य बनता है और तमोगुण वाला प्राणी अगले जन्म में कीट पतंग बनता है साथ्विक कर्म का परिणाम है सुख राजस कर्म का परिणाम है दुख और तामस कर्म का परिणाम अज्ञान होता है जो व्यक्ति इस बात को जानता है कि यह तीन गुण ही उससे सब काम करवाते हैं तब वो है अपने करताबन से और इस संसार से मुक्त हो जाता है और इस तरह से सोने, पत्थर और मिट्टी को एक जिसा समझने वाला मनुष्य परंब्रम अर्थात मुझे प्राप्थ हो जाता है दोस्तों यह तीन परकार, सात्विक, राजस और तामस हमारी डेली लाइफ में बहुत यूजफुल है अगर आप महनत करके कुछ उम्मीद नहीं करोगे तो आप हमेशा खुस रहोगे अगर आप किसी अच्छे रिजल्ट की काम ना करके महनत कर रहे हो तो कोई गैरंटी नहीं कि खुशी होगी या दुख होगा अगर आपने किसी का नुकसान करने के लिए कर्म किया है तो यह निश्चित है कि किसी ना किसी जमय आपको ही दुख मिलेगा दोस्तों गीता के पंद्रहे चेप्टर में बताया गया है कि किस प्रकार से यह दुनिया एक इल्यूजन है और कैसे हम इसमें उलजकर रह जाते हैं श्रीकृष्ण बोले कि यह संसार बरगत के एक उल्टे पेड़ की तरह है जिसकी जड़े उपर है और डालियां पत्ते नीचे की तरफ पत्तियां वेदों को दिखाती है वो डालियों के अंत में फल कार्य फल के जैसा है इस पेड़ की जितनी भी साखाएं हैं वो तीन तरह के गुण यानि कि सत्व, रज और तम से ही बनी है इसकी जड़ों में स्वम परमात्मा विराजमान है इस पेड़ की शाखाओं के अंत में नई कौपले मनुष्य की इच्छाओं को दिखाती है यह पेड़ हर दिशा में इस तरह से बड़ा रहता है कि ज्यान के अभाओं में मनुष्य से इसमें उलजकर ही रह जाता है और जो इस पेड़ के रहस्य को जान लेता है वह परंब्रह्म को प्राप्थ हो जाता है इसलिए इस माया वाले जीवन रूपी बर्गत के पेड़ को ज्यान की कुलहाडी से काट कर उचिद योग का पालन करके उस परंब्रह्म को ढूंडना चाहिए और जिसका मान, मोह, सम्मान, अप्मान सबिनष्ट हो गए है और भुद्धि स्तिर हो गई है वह पुरुस इससे मुक्ति पा सकता है और मुक्ति पाकर जिस परंपद को वे पुरुस प्राप्थ होते हैं उसको कोई भी सूरज रोशन नहीं कर सकता क्योंकि वह मेरा परंधाम है हे अरजुन इस मानव शरीर में आत्मा मेरा ही अंस है और यह आत्मा ही मरत्यू के बाद दूसरे शरीर में चली आती है यह शरीर कान आख, त्वचा, जीब नाक और मन से ही इन इंद्रियों का और वासनाव का सेवन करता है और यह क्यवल ग्यानी जन ही जानते है इस संसार में शरीड नास्वान है और आत्मा अविनाशी है और इन सब में सबसे श्रेष्ट है परमात्मा जो कि सब लोकों का पालन पोशन करता है इसलिए मैं ही पुरुशोत्तम हूँ दोस्तों इस चैप्टर में हमने देखा कि हम जिन्दगी में बहुत बार उस चीज के पीछे बागते हैं जिसको हासिल करके भी हमारी इच्छा खतम नहीं होती हम जितनी इच्छाएं पूरी करते हैं उतनी ही और बढ़ जाती है इसलिए उस इंसान को जिसको लाइफ में कुछ बढ़ा करना है उसको अपने डिटर्मिनेशन से उन इच्छाओं के जाल को काट देना है तभी वह इस इल्यूजन वाले ट्री से परमात्मा को यानि की आपकी पर्सन लाइफ के केस में सक्सेस को ढूंड पाएगा दोस्तों गीता के 16वे चेप्टर में बताया गया है कि मनुष्य के कौन से दो नेचर या बिहेवियर होते हैं श्री कृष्ण बोले है अर्जुन इस संसार में दो तरहे के स्वभाव हैं देवियर स्वभाव और असुरी स्वभाव यानि की देवता के समान और राक्षस के समान पहले में तुझे देवियर स्वभाव के बारे में बताऊंगा कभी भैना करना, अपने मन को शुद्ध रखना, हमेशा परमात्मा को ही याद करना, इंद्रियों को वश में रखना, धर्म ग्रंतों का पाठ करना, किसी भी जीव को कष्ट नहीं देना, हर तरहे के भाव में सम रहना, हर जीवात्मा को बराबर समझना, कभी क्रोध और मोह अब मैं तुझे असुरी स्वभाव बताऊंगा घमंड, क्रोध, सांसारी का सकती, नफरत, अज्ञान, वासनाय, आशाय करना और शरीर को इंद्रियों के वश्में रखना असुरी स्वभाव है असुरी स्वभाव वाले ना तो समान से बात करते हैं और ना ही सकते बोलते हैं बूरे कर्मों से जिनका स्वभाव पूरी तरह से नश्ट होकर बुद्धी मन हो चुकी है और जो इस संसार में सिर्फ नास का कारण ही बनते हैं इन व्यक्तियों की इच्छाएं कभी पूरी नहीं होती उन व्यक्तियों का सुख सिर्फ इंद्रियों के सुख तक ही सीमित है वह हमेशा और अधिक वस्तुए प्राप्त करने में ही लगे रहते हैं वह हर काम को करने वाला खुद को ही मानते हैं वे सिर्फ दिखावे के लिए ही धर्म और दान करते हैं देविय स्वभाव से मुक्ती होती है जबकि असुरी स्वभाव से बंधन उत्पन्न होता है असुरी स्वभाव वालों को तो मैं बार-बार असुरों में ही जन्म देता हूँ इस तरह से असुरी हमेशा नीचे गिरते रहते हैं हे अर्जुन, काम, क्रोध और लोब ही नरक के तीन द्वार है इसलिए इनको जितना जल्दी हो छोड़ देना चाहिए जो भी मनुष्य इन तीनों नरक के द्वारों को छोड़ देता है वहे तो फिर मेरे ही आश्रय में आता है इसलिए हे अर्जुन, तु शास्त्रों सहीत इस देविय स्वभाव को प्राप्त करके आगे बढ़ता जा दोस्तो इस चेप्टर का मीनिंग तो आपको आसानी से समझ में आही गया होगा आखिर में जो तीन नेगेटिव फेक्टर्स बदाये गए हैं वासनाए, गुस्सा और लोब यह सबसे बड़े दुश्मन है इनसे जरा बचके रहना भागवद गीता अध्याई सत्र है श्रद्धा के रूप दोस्तो गीता के सत्र वह अध्याई में आप जानेंगे कि कर्मों को, भोजन को, यग्ये को, तप को, ज्यान वगेरा को कौन से तीन भागों में बाटा गया है अर्जुन बोले, हे कृष्ण जो मनुष्य शास्त्रों को छोड़ कर देवों की पूजा करते हैं वो क्या है? सात्विक, राजस या तामस कृष्ण बोले, हे अर्जुन जो व्यक्ति देवों को फूजिते समय, जिस तरह का विचार रखते हैं वे उसके हिसाब से ही सात्विक, राजस या तामस बनते हैं सात्विक लोग देवताओं को पूजिते हैं राजस यक्ष और राक्ससों को और तामस प्रेतों को जो मनुष्य शास्त्रों से दूर रहके भी मन से खटी निर्ने लेता है और कर्म करता है और कर्म को ही तप मान करके करता है वह भी इस संसार से मुक्त है जिस तरह से भोजन भी सात्विक, राजस और तामस होता है उसी तरह से यग्य, तप और दान भी तीन-तीन प्रकार के होते हैं फलों से किया गया भोजन सात्विक होता है राजस भोजन स्वाद में तीखे जैसे कि मीठे, खटे, बहुत गर्म आदी होते हैं और तामस बोजन में जैसे दुरगंद वाले बिनारस के अधपके अपवित्र आदी हैं इस तरह यग्यों में शास्त्र विदी से नियत और फल की इच्छा रहित किया गया यग्य सात्विक है केवल फल प्राप्ति को ध्यान में रखकर किया गया यग्य राजस यग्य है शास्त्रों के विरुद दान रहित और शद्दा रहित किया गया यग्य तामस यग्य है इसी तरह से तपों में ऐसा तप जो फलों की इच्छा से रहित हो सात्विक तप कहलाता है किसी वस्तु की प्राप्ती के लिए किया गया यग्य राजस तब कहलाता है और किसी की हानी करने के लिए किया गया तब तामस तब कहलाता है इस प्रकार से दान में बिना खुद को श्रेय दिये जिसको जो आउशकता हो वहे दान कर दिया जाए और यह समझा जाए कि दान ही कर्तव्य है वहे दान सात्विक दान कहलाता है जैसे कि भुके को खाना खिलाना वस्त्रहिन को वस्त्र पहनाना अकाल क्षेत्र में अन्न दान करना जो दान उसके फलों को दरश्टी में रखकर खुद का मान बढ़ाने के लिए स्वर्ग की प्राप्ति के लिए और दान के बदले में वापस प्रत्युपकार की चाहए में दिया गया हो वहे राजस्त दान कहलाता है जो दान बिना सम्मान के किसी को अपमान करके बल पूरवक दिया जाता है या किसी आयोग्य को दिया जाता है तो उसको तामस दान कहते हैं श्रद्दा सहीत फल की इच्छा रहित और जगत कल्यान के लिए किया गया दान यग्य और तप मनुष्य को इस संसारी माया से मुक्त करके मुझ में विलीन करता है दोस्तों इस चैप्टर में आपने सुना कि हर कर्म के तीन प्रकार होते हैं और इन कर्मों को करते टाइम आपके मन में जैसी भावना या जैसा मकसद होता है उसी तरह से आपको फल मिलता है और ये तीनों प्रकार है सत, रज और तम सत सबसे अच्छा माना गया है तम सबसे गिरावा माना गया है सत का मतलब है आप जो भी काम करें मेहनत करें उसमें एकदम इमोशनली स्टेबल होकर बिना उस काम की रिजल्ट के बारे में सोचे बिना उस काम को करने का क्रेडिट लिए खुद के मन की शुद्धता और संसार का कल्यान करने के लिए करें लेकिन आज के टाइम में हम अपने गोल्स के लिए काम करते हैं जिनमें हमें मेहनत के लास्ट में रिजल्ट चाहिए होता है भगवान कृष्ण ने कहा है कि हमारी दुखों का और काम बिगडने का यही मेन रिजन है कि हम उसके रिजल्ट के बारे में सोच सोच कर परिशान रहते हैं इसलिए दोस्तों आप भी सत के इस रास्ते पर रहने की कोशिश करें दोस्तों गीता के अठारवे और आखिरी चेप्टर में हम जानेंगे कि क्या त्याग और सन्यास एक ही है इस पूरे गीता ग्रंथ का निचोड भी आपको इसी चेप्टर में मिल जाएगा इसलिए आपको इस चेप्टर को लाष्ट तक ध्यान से सुनना चाहिए अर्जुन बोले हे क्रिश्न मैं त्याग और सन्यास के बारे में जानना चाहता हूँ श्री क्रिश्न ने उत्तर दिया कि अर्जुन इस संसार में कुछ लोग कर्मों के फलों को छोड़ने को त्याग कहते हैं और अगर कर्मों को ही त्याग दे तो उसको सन्यास कहते हैं कुछ लोग सभी कर्मों को दोश भरे और सभी दुखों का कारण मान कर उनका त्याग करने के लिए बोलते हैं और कुछ लोग बोलते हैं कि यग्य, तप और दान वाले कर्म कभी भी नहीं त्यागने चाहिए इसलिए अरजुन अब तु मेरे से त्याग और सन्यास को अच्छ बलकि फल की इच्छा के बिना किया गया यग्य तप और दान यही सात्विक त्याग कहे जाते हैं। मतलब जो शास्त्रों में दिया गया कर्म और धर्म जिसमें फल और आसकती ना हो उसको सात्विक त्याग कहा जाता है। कोई मनुष्य अगर सभी कर्मों को यह समझ कर त्याग दे कि यह कर्म ही दुखों का कारण है तो यह त्याग राजस त्याग कहलाता है। किसी अन्य मोह के कारण अगर किसी कर्म का त्याग कर दिया जाए तो त्याग को तामस त्याग कहते हैं। हे अर्जुन, मनुष्य मन, वानी और शरीर से जो भी अच्छा या बुरा काम करता है, वह पांच तरहे से होता है। जिस ग्यान में परमात्मा को अमर और अनंत माना जाता है, वह ग्यान सात्विक है। कर्म किसी का नुकसान करने के लिए किया जाता है, वह तामस कर्म है। इस प्रकार से सात्विक कर्म करने वाला सात्विक करता, राजसी कर्म करने वाला राजसी करता, और तामसिक कर्म करने वाला तामसिक करता कहलाता है। इस तरह बुद्धी और संकल्प भी तीन तीन तरह के होते हैं। इस पूरे ब्रह्मांड में इन तीनों परकार के अलावा और कुछ भी नहीं है। खेती व्यापा रित्यादी वेश का काम है तथा इन सब वर्णों की सेवा करना शुद्र का कर्म है। इरजुन दूसरों के धर्म और कर्म से तो अच्छा है बले ही कम गुणों वाला हो लेकिन अपना ही कर्म और धर्म निभाएं। और ऐसा करना ही मौक्स के द्वार खोलता है। मानव कर्मों में कुछ ना कुछ कम्या तो रहती ही है फिर भी उसको खुद का कर्म नहीं छोड़ना चाहिए। जिस तरीके से कोई व्यक्ति भगवान को पा सकता है वह अब मैं तुझ से सारांस में कहूंगा। सदा के लिए मेरे पास आजाता है। इस तरह का ब्रह्मयोगी ना तो कोई आशा करता है ना ही स्वयम को या दूसरों को दोस्त देता है और ना ही दुख और सुख में विचलित होता है। इस तरह का परमयोगी सब कर्म करता हुआ भी स्वयम को करता ना समझ कर मुझ परमात्मा को ही कर्म करने वाला समझता है हे अरजुन इस तरह से तू भी इन बातों को समझ कर अगर अपना धर्म और कर्म निभाएगा तो तू भी मुझ में परमपद पाएगा और अगर तू इस तरह बोलकर कि मैं युद्ध नहीं करूँगा, मेरे ग्यान को नहीं मानेगा, तो अपने धर्म, कर्म और परमार्थ से बटक जाएगा और नश्ट हो जाएगा हे अरजुन, तेरे अंधर भी मैं ही हूँ, इसलिए तू सब मोह छोड़ कर और इस माया से बाहर निकल कर अपना कर्म और धर्म युद्ध कर, इसी से तू मुझ भगवान के धाम में उच्चा इस्थान प्राप्त करेगा अरजुन, मैंने पूरे रहस्यमई और गोपनी ए ग्यान तुझे अच्छी तरह से बता दिये हैं, फिर भी तू अब जो समझ कर करना चाहे, वैसा करना लेकिन अरजुन, तू मुझे बहुत ही प्रीय है, इसलिए मेरा ही भक्त बन और मुझे ही सदा प्रणाम कर, मैं प्रतिग्या करता हूँ, कि ऐसा करने से तू मेरे ही पास आएगा फिर भी यदि तुझे ऐसा लग रहा है, कि तू पाप करने जा रहा है, तो जब तू मेरी ही शरण में आ जाएगा, तो मैं तेरे पूरे पापो को माफ कर दूँगा इसलिए तू दुखे मत हो, और अरजुन तू इस दिव्य ग्यान को उस व्यक्ति से मत कहना, जो इसको सुनना नहीं चाता, या भक्ती और कर्म नहीं करना चाता, या परमात्मा में दोष निकालता हो, परन्तु तू जिस भी मेरे भक्त को मेरा प्रिये समझकर यह ग्यान कह वह भक्त इस संसार में मेरा सबसे प्रिय भक्त होगा। इस गीता ज्यान को समझना ही वास्त्विक ज्यान यग्या है। और इस ज्यान यग्य से भी कोई भक्त मुझे प्राप्त कर सकता है। तो चाहे कितनी भी मुश्किलें आये जो इंसान खुद भगवान कृष्ण की इन बताए गई बातों को फोलो करता है। उनको अपने जीवन में उतारता है। उसकी ना केवल पूरी प्रोबलम सोल हो जाती है। बलकि उसे जीने का अपने सपनों को हासिल करने का तरीका भी प कर्म और मेहनत का सिद्धान सब के लिए एक होता है। इसलिए आप सब लोग इस गीता ग्यान को बार बार सुनें। हर एज के पुरुष और महिलाओं को सुनाएं। ताकि आप अपनी कर्म स्तल के अरजुन बंद कर अपने जीवन का लक्षे हासिल कर सको। जै श्री कृष झाल